नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। आज फिर से आप लोगों के लिए आईटीआई का रिक्रूटमेंट लेकर आया हूँ। पहली क्लियर कर दूँ, वैकेंसी बहुत ज़्यादा नहीं है, वैकेंसी का काउंट बहुत ही कम है। आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जहाँ की वैकेंसी है मैं उन बच्चों को रिकमेंड करूँगा कि वो इसका फॉर्म फिल करें। मेरा काम है आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स प्रोवाइड करना, जिसे मैं अभी आप लोगों के सामने रखूँगा और एक एक चीज़ बताऊँगा। इसमें देखो सिलेबस तो बताया नहीं है कि एग्जैक्टली सिलेबस क्या है, लेकिन ये बता दिया कि रिटन एग्जाम होगा और आप लोगों का स्किल टेस्ट होगा। आईटीआई वाले बच्चे जिस बेस पे अप्लाई करेंगे। आईटीआई की चार ट्रेड है, अभी डिस्क्लोज करूँगा। जिसके एरिया में साइबर कैफ़े नहीं है या फिर फॉर्म को खुद नहीं फिल कर पाता, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे एक रिक्वेस्ट लिंक दिया है, आप उस पर जो है रिक्वेस्ट देके हमसे फॉर्म फिल करवा सकते हैं। अब चलते हैं डिटेल्स की ओर, फिर आप लोगों को फॉर्म की ओर लेके चलूँगा। आप बोलेंगे तो फॉर्म की वीडियो भी आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कर दूँगा। अभी पंद्रह दिन है इसका फॉर्म फिल करने के लिए। दो तरीके से इसका फॉर्म फिल होगा, एक तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से, दूसरा जो प्रिंट निकलेगा, प्रिंट निकालने के बाद आपको इनके पर्टिकुलर एड्रेस पे भी भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट बी की पोस्ट है, जैसे कि मैंने बताया काउंट कम है तो इस चीज़ को देख के चलना पड़ेगा। स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री एक पोस्ट है यूआर कैटेगरी में। लोअर डिवीज़न क्लर्क की यहाँ पर जो है आप लोगों के लिए तीन पोस्ट है। और उसके बाद यहाँ पर जो है ट्रेड्समैन की, जिसमें Electrician, Machinist, Carpenter और Plumber जैसे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, इनके लिए पाँच पोस्ट हैं। अगर देखा जाए तो आईटीआई की सबसे ज़्यादा पोस्ट है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो इतनी ज़्यादा पोस्ट नहीं है। यहाँ पर यूआर कैटेगरी में चार पोस्ट है और एक जो है एससी कैटेगरी में। यहाँ पर एज अठारह से अट्ठाईस साल है। रिलैक्सेशन जो मिलता है वो आप लोगों को मिलेगा। ये एक परमानेंट नौकरी है, सरकारी ही नौकरी है, कोई गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे नहीं मिल रही है। यहाँ पर फॉर्म इसका अभी एक्टिव है, इसकी डिटेल्स आप लोगों को कहीं नहीं मिली होगी, इसलिए मैंने सोचा कि एक बार आप लोगों को अपडेट कर देता हूँ। ये इनका यहाँ पर जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है, जिसे अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। इसके अलावा persons working under the central state government PSUs, उनको एक जो है एनओसी देना पड़ेगा। लेकिन आप लोग अगर अप्लाई कर रहे हैं नॉर्मल बेसिस पे बिना एक्सपीरियंस के तो कोई ज़रूरत नहीं है। और ध्यान रखना एक्सपीरियंस डिज़ायरेबल है, बिना एक्सपीरियंस के भी आप लोग आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। साइंटिफिक असिस्टेंट बी की जो पोस्ट है इसमें क्वालिफिकेशन थोड़ी अपर लेवल की है, तो इस पर इतना फोकस मैं नहीं कर रहा हूँ। इसके अलावा स्टेनोग्राफर, इस पर भी फोकस नहीं कर रहा हूँ। एलडीसी पे भी फोकस नहीं कर रहा हूँ। मेरा काम है आईटीआई पे फोकस करना, आईटीआई पे फोकस कर देता हूँ, जिसमें Electrician, Machinist, Carpenter और Plumber जैसे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म को मैंने एक बार भी फिल करके नहीं देखा है, तो एनसीवीटी तो हंड्रेड परसेंट अप्लाई करेंगे। एससीवीटी जो है उनका फॉर्म फिल करते टाइम देखना पड़ेगा। पे बैंड की बात करें तो उन्नीस सौ उन्नीस हज़ार नौ सौ पर मंथ के हिसाब से आपको दिया जाएगा। और बाकी आप लोग देख सकते हैं you are category S C में एक वैकेंसी है, you are में आप लोगों की चार है। एज मैंने बता दी है, रिलैक्सेशन मैंने आपको बता दिया। इसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको दसवीं पास होना है और साथ में आप लोगों को I T I clear होना चाहिए। अगर दसवीं में साठ परसेंट मार्क्स नहीं है आप लोगों के तो ट्वेल्थ के बेस पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ट्वेल्थ में साइंस और मैथ्स का सब्जेक्ट होना चाहिए और I T I clear होना चाहिए पर्टिकुलर ट्रेड में। ये जो दे रखी है चार ट्रेड में से एक, Electrician आप लोगों का, Machinist, Carpenter और Plumber. यहाँ पर अगर हम आगे बढ़ें तो ये डिज़ायरेबल है आप लोगों का क्वालिफिकेशन, इस पर फोकस मत कीजिए। सिलेबस के लिए मैंने बोला था कि सिलेबस एग्जैक्टली तो इन्होंने नहीं दे रखा, यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस दे रखा है जिसमें आप लोगों का रिटर्न होगा और फिर आप लोगों का स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट के बारे में आप जानते हैं, रिटन टेस्ट की कहीं मुझे जानकारी मिलती है तो आप लोगों को मैं बेझिझक इन्फॉर्म कर दूंगा। How to apply, online apply होगा और जब आप फॉर्म फिल कर लेंगे एक प्रिंट निकलेगा, प्रिंट को आप लोगों को इस पर्टिकुलर एड्रेस पे भेजना पड़ेगा। जो हमसे फॉर्म फिल करवाएंगे उनको मैं प्रिंट प्रोवाइड कर दूंगा, आप रिलीवेंट डॉक्यूमेंट जो है एड्रेस पे पहुंचा देना। और बाकी जल्दी से जल्दी कोशिश करो कि फॉर्म को पहुंचा दो, क्योंकि पंद्रह दिन है आप लोगों के पास। एक दिन लगेगा ऑनलाइन फॉर्म फिल करने में, उसके अगले दिन आप सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करके सेल्फ अटैच करना जितने भी डॉक्यूमेंट है और पर्टिकुलर एड्रेस पे पहुंचा देना। ये जो है यहाँ पर फॉर्म फिल करने का क्राइटेरिया है, देख लें कैसे करना है आप लोगों को। मैं इनका दिखा देता हूँ ऑनलाइन एप्लीकेशन कहाँ से होगा। मैं इसका Notification आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप यहाँ से ईजिली अप्लाई हेयर पे क्लिक करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं लेके चलता हूँ इनके ऑनलाइन फॉर्म पर, सो that आप लोग इसे भी अच्छे तरीके से देख सकें और फॉर्म को फिल कर सकें। जो भुवनेश्वर के बच्चे, ये तो हंड्रेड परसेंट फॉर्म को फिल करो, बाकी अदर स्टेट के हैं वो आप लोगों की मर्जी है, डिसाइड करो आप लोगों को करना है या नहीं करना। ये जो है यहाँ पर वैकेंसी है इसकी देख सकते हैं। हमें ट्रेड्समैन में अप्लाई करना है तो यहाँ पर क्लिक here करके आप लोग जो है इसके फॉर्म को देख सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। मेरी तरफ से इतनी जानकारी थी जो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करी है। बाकी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करना। पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों का सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में ही क्लियर कर दूं, ठीक है। बाकी आप लोगों को जो है अगर रिटन एग्ज़ाम की जानकारी मेरे पास आती है तो आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर दूंगा कि इसमें एग्जैक्टली सिलेबस क्या होगा। लेकिन आप अपने टेक्निकल पार्ट जो है स्ट्रॉन्ग करके चलना। मे बी ये सारा का सारा टेक्निकल पार्ट से ही पूछें, जिन जो ट्रेड है उसके बेसिस पे। बाकी देखते हैं अगर कोई और जानकारी मिलती है तो बताता हूँ। एक बस जाते जाते सुन लीजिए, एक्सपीरियंस डिज़ायरेबल नहीं है, डिज़ायरेबल है, कंपलसरी नहीं है। बिना एक्सपीरियंस के अपनी ट्रेड के बेस पे, अपनी क्वालिफिकेशन के बेस पे आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। धन्यवाद।